प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं डॉक्टर फरहीन सैयद, माध्यमिक शिक्षक, शासकीय हाई स्कूल पलसोड़ा, जिला उज्जैन, सामाजिक विज्ञान की आज की कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम हमारी पाठ्य पुस्तक के अध्याय 11 स्वतंत्रोत्तर भारत की प्रमुख घटनाएँ नामक अध्याय पर विस्तृत चर्चा करेंगे। आज की चर्चा के अंतर्गत हम भारत पाकिस्तान संबंधों पर बात करेंगे। इस चर्चा के अंतर्गत हम भारत पाकिस्तान के बीच हुए 1965 और 1971 के युद्ध के कारणों और परिणामों पर चर्चा करेंगे। साथ ही इस युद्ध के परिणाम स्वरूप नए उदित राष्ट्र बांग्लादेश पर एक नजर डालेंगे।
जैसा कि आप जानते हैं कि भारत को स्वतंत्रता के साथ ही विभाजन की त्रासदी झेलनी पड़ी। उन्नीस में भारत के विभाजन के बाद यह आशा की जाती थी कि भारत और पाकिस्तान कटुता को भुलाकर शांति से रहेंगे, परंतु ब्रिटिश शासनकाल में जो कटुता पैदा की गई थी और जिन परिस्थितियों में भारत का विभाजन हुआ था, उसके कारण दोनों देशों के मध्य विभाजन की प्रक्रिया और उससे उत्पन्न समस्याओं के कारण संबंध खराब हुए। कश्मीर का प्रश्न एक ऐसा प्रश्न था जिसने दोनों देशों के मध्य शत्रुतापूर्ण संबंधों को स्थायी बना दिया। विभाजन के उपरांत भारत और पाकिस्तान के मध्य आर्थिक समस्याओं को लेकर मतभेद उत्पन्न हुए। दोनों देशों के मध्य आमदनी, कर्ज का बंटवारा, लागत धन को लेकर जो समस्याएँ उत्पन्न हुई उन्हें सुधारने का प्रयास किया गया, परंतु तनाव कम नहीं हुआ। विस्थापितों की संपत्ति के हस्तांतरण का प्रश्न अत्यंत जटिल था। इस समस्या का 1950 में आंशिक समाधान हुआ, परंतु तनाव बना रहा। दोनों देशों के मध्य अल्पसंख्यकों की समस्या का प्रश्न भी तनाव का कारण रहा है। आर्थिक समस्या से भी अधिक गंभीर समस्या दोनों देशों के बीच नदियों के पानी के बंटवारे की रही। सिंधु नदी एवं उसकी सहायक नदियाँ भारतीय क्षेत्र से निकलती हैं और पाकिस्तान को यह भय हुआ कि भारत नदियों के बहाव को रोककर पाकिस्तान में जल पहुँचने से रोक सकता है, परंतु सितंबर 1960 में इस मुद्दे पर एक समझौता हो गया, जिसके द्वारा चिनाब, झेलम, सिंधु नदी का 80 प्रतिशत जल का प्रयोग पाकिस्तान करेगा और भारत इन नदियों के 20 प्रतिशत जल का उपयोग करेगा, जबकि तीन नदियों रावी, ब्यास और सतलज के 80 प्रतिशत जल का उपयोग भारत करेगा, जबकि पाकिस्तान इन नदियों के 20 प्रतिशत जल का प्रयोग करेगा। उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन का युद्ध आरंभ हुआ। इस युद्ध में अमेरिका और ब्रिटेन का समर्थन भारत को प्राप्त हुआ, परंतु पाकिस्तान की सहानुभूति चीन के साथ थी।
इसी सहानुभूति के कारण सन उन्नीस सौ तिरसठ में पाकिस्तान ने एक समझौता चीन से किया और उसे पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर का एक भाग सौंप दिया। भारत ने इसका कड़ा विरोध किया। दोनों देशों के मध्य कटुता का कारण यह भी है कि पाकिस्तान जासूसों के माध्यम से भारत के गुप्त सामरिक भेदों को प्राप्त करने का प्रयास करता है और जब षड्यंत्र का पता लग जाता है तो उल्टे भारत पर जासूसी का आरोप लगाता है। पाकिस्तान यह भी प्रयास करता रहता है कि किसी भी बहाने भारत के सांप्रदायिक सद्भाव में दरार आए। पाकिस्तान कश्मीर क्षेत्र में अपने घुसपैठिए भेजकर कश्मीरी जनता को उत्तेजित करने का लगातार प्रयास करता रहता है। इसी बीच 1965 का भारत पाकिस्तान युद्ध आरंभ हो गया। आइए अब हम 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध पर एक नज़र डालते हैं। 1965 में कच्छ के प्रश्न को लेकर दोनों देशों में संघर्ष हुआ। कच्छ के रण का क्षेत्र अर्थात गुजरात कच्छ के राजा के अधिकार में आता था। कच्छ के राजा ने भारत के साथ विलय को स्वीकार किया था, परंतु पाकिस्तान का दावा यह था कि यह क्षेत्र विभाजन के बाद पाकिस्तान में मिलना चाहिए था। इस प्रश्न को लेकर पाकिस्तान ने 1965 में कच्छ पर आक्रमण कर इसके कई क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। अंततः ब्रिटिश प्रधानमंत्री की मध्यस्थता करने पर युद्ध विराम हुआ। कच्छ के मामले के हल के लिए एक कमेटी बनी। इस कमेटी अर्थात ट्रिब्यूनल ने विवादग्रस्त क्षेत्र का 90% भाग भारत को दिया और शेष 320 वर्ग मील भूमि पाकिस्तान को देने का निर्णय लिया। इस निर्णय का भारत ने विरोध किया। भारत के राजनीतिक दलों ने भी इसका विरोध किया, परंतु भारत सरकार को इसे स्वीकार करना पड़ा, क्योंकि सरकार ने पहले ही यह मान लिया था कि उसे ट्रिब्यूनल का निर्णय मान्य होगा। इस प्रकार के अनेक ऐसे कारण थे जिनके कारण भारत और पाकिस्तान के मध्य स्थायी शत्रुता के तत्व मौजूद रहे हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच इसी बीच युद्ध का आरंभ हो गया। कच्छ का प्रश्न हल हुआ ही था कि पुनः कश्मीर में पाकिस्तान ने कार्रवाई आरंभ कर दी। पाकिस्तान वर्षों से सैनिकों को छापामार युद्ध का प्रशिक्षण देने के लिए चीन भेज रहा था और इस प्रकार आक्रमण की तैयारी कर रहा था। 4 अगस्त 1965 को हजारों पाकिस्तानी छापामार कश्मीर में घुस गए। पाकिस्तानी रेडियो ने यह दावा किया कि कश्मीर में विद्रोह हो गया है। वस्तुतः पाकिस्तानी छापामारों ने ही उपद्रव आरंभ किया था।
सूचना प्राप्त होते ही भारतीय सेना ने कार्रवाई आरंभ की। सैकड़ों छापामारों को पकड़ लिया गया या मार डाला गया। पाकिस्तान पहले से तैयार बैठा था, अतः उसने छापामारों का दूसरा दस्ता कश्मीर भेजा। इन परिस्थितियों में भारत सरकार ने उन क्षेत्रों की पहचान कराई जहां से छापामार घुसपैठ होती है। कारगिल, तिथवाल, डेरीपुंजी, हाजीपीर दर्रा आदि क्षेत्रों पर भारतीय सेना ने अधिकार किया। परिणाम यह हुआ कि घुसपैठियों के रास्ते बंद हो गए। संयुक्त राष्ट्र संघ के अधिकारी जो युद्ध विराम रेखा पर पहरा दे रहे थे, इन घटनाओं की सूचना उन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव को दी। महासचिव ने दोनों पक्षों को संयम से काम लेने को कहा, परंतु कोई परिणाम नहीं निकला। भारत में घुसपैठियों को रोकने के लिए 25 अगस्त 1965 से दोनों पक्षों की सेनाओं में सीधी लड़ाई आरंभ हुई। छब्बझूरिया क्षेत्र से पाकिस्तान आसानी से आक्रमण कर सकता था, अतः पाकिस्तानी सेनाओं ने आक्रमण किया और अखनूर पर अधिकार किया। पाकिस्तान ने वायुसेना से अमृतसर पर भी हमला किया। अतः भारतीय सेनाओं ने पाकिस्तानी सेना के दबाव को कम करने के लिए पाकिस्तान के पंजाब प्रदेश पर तीन तरफ से आक्रमण किया। स्वतंत्रता के पश्चात यह पहला युद्ध था जिसमें भारतीय वायुसेना ने भाग लिया। भारतीय सेनाएं लाहौर की ओर बढ़ने लगीं। यह एक ऐसा अघोषित युद्ध था जिसमें दोनों पक्ष पूर्वी सीमांत पर पूरी शक्ति के साथ लड़े। इसी बीच 23 सितंबर 1965 को संयुक्त राष्ट्र संघ के हस्तक्षेप से युद्ध विराम हुआ। भारतीय सेना युद्ध विराम के समय तक पाकिस्तान के 740 वर्ग मील क्षेत्र पर अधिकार कर चुकी थी और पाकिस्तान के कब्जे में 240 वर्ग मील के लगभग भारतीय क्षेत्र था। युद्ध विराम को दोनों पक्षों ने स्वीकार कर लिया। इस प्रकार स्पष्ट होता है कि 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध में भारत को पाकिस्तान पर विजय प्राप्त हुई थी। परीक्षा की दृष्टि से भारत पाकिस्तान युद्ध के परिणामों को अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। तो आइए हम 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध के परिणामों पर एक नज़र डालते हैं। भारत पाकिस्तान युद्ध के परिणाम इस प्रकार हुए। पहला, पाकिस्तान कश्मीर समस्या का समाधान शस्त्र द्वारा करना चाहता था और उसने युद्ध का मार्ग अपनाया। दूसरा, पाकिस्तान का विश्वास था कि कश्मीर की मुस्लिम जनता उसका साथ देगी, परंतु ऐसा नहीं हुआ। भारत ने यह सिद्ध किया कि भारतीय धर्मनिरपेक्षता का आधार अत्यंत ठोस है।
तीसरा, युद्ध के दौरान भारतीय नागरिकों और सैनिकों का मनोबल ऊंचा रहा। भारतीय सेना के अधिकांश हथियार स्वदेशी थे। चौथा, पाकिस्तान को विश्वास था कि संकट के अवसर पर चीन उसका साथ देगा, परंतु उसका यह भ्रम टूट गया। पांचवा परिणाम, भारत पाकिस्तान के युद्ध में संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका महत्वपूर्ण थी। संयुक्त राष्ट्र संघ को सफलता मिली क्योंकि सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका ने इसमें अपना सहयोग दिया था। अगला परिणाम, पाकिस्तान के लिए यह युद्ध घातक सिद्ध हुआ। युद्ध में पराजय ने उसकी सैनिक तानाशाही के खोखलेपन को सिद्ध कर दिया। 1965 के युद्ध विराम के बावजूद भी दोनों पक्षों के बीच झड़पें बंद नहीं हुई। इस स्थिति को समाप्त करने के लिए सोवियत संघ ने विशेष रुचि ली और दोनों पक्षों के बीच ताशकंद समझौता करवाया। आइए अब हम ताशकंद समझौते पर बात करते हैं। ताशकंद मध्य एशिया के उज्बेकिस्तान में स्थित है। सोवियत संघ ने भारत और पाकिस्तान को वार्ता के लिए ताशकंद आमंत्रित किया। 4 जनवरी 1966 को पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खां और भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के मध्य ताशकंद में वार्ता आरंभ हुई। अंततः 10 जनवरी 1966 को ऐतिहासिक ताशकंद समझौते पर दोनों पक्षों ने हस्ताक्षर किए। इस समझौते की महत्वपूर्ण शर्तें इस प्रकार थी। पहली शर्त, दोनों पक्षों ने अच्छे पड़ोसियों जैसे संबंध बनाने पर सहमति व्यक्त की। दूसरा, दोनों पक्षों ने यह सहमति व्यक्त की कि वे 5 अगस्त 1965 के पूर्व जिस स्थिति में थे वहां अपनी सेनाओं को वापस बुला लेंगे। दोनों पक्ष युद्ध विराम रेखा पर युद्ध विराम की शर्तों का पालन करेंगे। तीसरा, दोनों पक्षों ने एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करने, एक दूसरे के विरुद्ध प्रचार को निरुत्साहित करने तथा पुनः राजनयिक संबंधों की स्थापना करने का निर्णय लिया। इसके अतिरिक्त आर्थिक, व्यापारिक, सांस्कृतिक संबंधों को मधुर बनाने पर भी सहमति व्यक्त की गई। ताशकंद समझौते का सर्वत्र स्वागत हुआ। यद्यपि इस समझौते से मौलिक मतभेदों का अंत नहीं हुआ, परंतु यह आशा की जाती थी कि दोनों पक्ष अपनी शत्रुता को भुलाकर मित्रता का मार्ग अपनाएंगे और विवादों को शांतिपूर्ण ढंग से सुलझाने के लिए वार्ता करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ताशकंद सम्मेलन का महत्व यह है कि अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को सुलझाने के लिए ताशकंद की भावना कार्य करे, ऐसी उम्मीद की जाती थी।
1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध के पश्चात 1971 में पुनः दोनों देशों के मध्य युद्ध आरंभ हुआ, क्योंकि ताशकंद समझौते से भारत और पाकिस्तान के मूल मतभेदों का अंत नहीं हुआ था। समझौते के पश्चात दोनों देशों के सैनिक अपने अपने स्थानों पर लौट गए थे, परंतु शीघ्र ही पाकिस्तान ने ऐसी गतिविधियों में भाग लिया जिनसे पुनः तनाव व्याप्त हुआ। उदाहरण के लिए 1967 के आरंभ में भारतीय क्षेत्र में पाकिस्तानी हवाई जहाज का घुस जाना, मई 1967 में अखनूर क्षेत्र में भारत पाकिस्तान के सैनिकों के मध्य झड़प, जनवरी 1971 में इंडियन एयरलाइंस के विमान का अपहरण किया जाना और अपहरणकर्ताओं की मांगे न माने जाने पर उसे जला डालना आदि घटनाओं ने संबंधों में कटुता उत्पन्न की। इसी बीच पूर्वी पाकिस्तान, जो कि वर्तमान में बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है, में गृह युद्ध आरंभ हो गया। दिसंबर 1970 में पाकिस्तान की प्रादेशिक विधानसभाओं के चुनाव हुए। इन चुनावों में पूर्वी पाकिस्तान में शेख मुजीबुर रहमान की आवामी लीग को सफलता मिली। आवामी लीग पूर्वी पाकिस्तान को स्वतंत्रता दिलाना चाहती थी। जब पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी के अध्यक्ष जुल्फिकार अली भुट्टो और राष्ट्रपति याह्या खान ने आवामी लीग की विजय को महत्व नहीं दिया, तब आवामी लीग नाराज हो गई। परिणाम स्वरूप पूर्वी पाकिस्तान में आवामी लीग ने 3 मार्च को हड़ताल कर दी। सरकार ने इस आंदोलन को हिंसा के द्वारा कुचलने का प्रयास किया, परंतु शांति स्थापित नहीं हो सकी। आवामी लीग के अध्यक्ष मुजीबुर रहमान ने 7 मार्च 1971 को ढाका में विशाल जनसभा को संबोधित किया और राष्ट्रपति याह्या खान द्वारा राष्ट्रीय असेंबली के अधिवेशन में सम्मिलित होने के पूर्व कहा कि शासन की बागडोर जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों को सौंपी जाए। उन्होंने सेना की वापसी, मार्शल लॉ की समाप्ति, हत्याओं की जांच आदि की मांग की। पूर्वी पाकिस्तान पर से केंद्र का नियंत्रण समाप्त हो गया और आवामी लीग हावी हो गई। इस प्रकार पूर्वी पाकिस्तान में मुक्ति का संघर्ष आरंभ हो गया। मुक्ति का संघर्ष करने वाले मुक्ति वाहिनी कहलाए जाने लगे। पाकिस्तान की सरकार ने पूर्वी पाकिस्तान की जन क्रांति को दबाने के लिए सैनिक अभियान छेड़ दिया। इस मामले में भारत की सहानुभूति आवामी लीग के साथ थी। भारत ने पाकिस्तान की सैन्य कार्यवाही की निंदा की, जबकि पाकिस्तान ने इसे अपने आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप माना। इस तरह भारत पाकिस्तान के मध्य संबंध अत्यंत खराब हो गए।
स्थिति इतनी खराब हो चुकी थी कि दोनों देशों के बीच कभी भी युद्ध आरंभ हो सकता था। 17 अप्रैल 1971 को बंगला गणराज्य की विधिवत स्थापना हो गई। इस प्रकार पूर्वी पाकिस्तान को बांग्लादेश कहा जाने लगा। पाकिस्तान पूर्वी पाकिस्तान अर्थात बांग्लादेश में लोकतंत्र का गला घोट रहा था। तो भारत की चिंता का सबसे बड़ा कारण यह था कि हजारों की संख्या में शरणार्थी भारत आ रहे थे। ऐसी स्थिति में भारत अपने पड़ोस में चल रही गतिविधियों पर आंख मूंद कर चुप नहीं बैठ सकता था। इधर पाकिस्तान में युद्ध का उन्माद बढ़ रहा था। इसी बीच दोनों देशों के बीच युद्ध का आरंभ हो गया। आइए अब हम इस पर चर्चा करते हैं। 12 नवंबर 1971 को भारत पाकिस्तान की पूर्वी सीमा पर स्थिति विस्फोटक हो गई। दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने खड़ी थीं। मुक्ति वाहिनी से जूझते हुए कुछ पाकिस्तानी टैंक भारतीय सीमा में प्रवेश कर गए। भारतीय सेनाओं ने उन्हें नष्ट कर दिया। पाकिस्तान ने श्रीनगर से आगरा तक पश्चिमी भारत के 10 हवाई अड्डों पर खुली बमबारी की। जम्मू कश्मीर के पुंछ अंचल से युद्ध विराम रेखा पार करके बड़ी संख्या में पाकिस्तानी भारत घुस आए तथा पश्चिमी सीमाओं की अनेक चौकियों पर गोलाबारी शुरू कर दी। भारत सरकार एकाएक हमले की संभावना के प्रति पूर्ण रूप से सतर्क थी। अतः भारत ने पाकिस्तानी आक्रमण का करारा जवाब दिया। भारत ने पूर्वी और पश्चिमी दोनों मोर्चों पर दुश्मन को खदेड़ने की कार्यवाही आरंभ कर दी। युद्ध जैसे जैसे बढ़ता गया, युद्ध को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रयास आरंभ हो गए। अमेरिका पाकिस्तान को संकटपूर्ण स्थिति से बचाना चाहता था। उसका उद्देश्य बांग्लादेश की समस्या का वास्तविक एवं उचित हल निकालना नहीं था। इन प्रयासों के कोई परिणाम नहीं निकले। भारत सरकार का कहना था कि इस संकट का शांतिपूर्ण हल तभी निकल सकता है जब बांग्लादेश से पाकिस्तानी फौज हट जाएंगी। पाकिस्तानी सेनाओं ने पूर्वी पाकिस्तान पर जो अमानवीय अत्याचार किए, उसके परिणाम स्वरूप लाखों शरणार्थी भारत आ गए हैं। पाकिस्तान ने पूर्वी पाकिस्तान पर अपना कब्जा बनाए रखने के लिए स्थितियों को भारत-पाक युद्ध में बदल दिया है। इन परिस्थितियों में भारत को आत्मरक्षार्थ युद्ध करना पड़ा। इस तरह युद्ध जारी रहा और इस बीच भारत ने 6 दिसंबर को बांग्लादेश को मान्यता प्रदान कर दी।
अतः पाकिस्तान ने भारत से अपने राजनयिक संबंध तोड़ लिए। जब अमेरिका को लगा कि पाकिस्तान को सभी मोर्चों पर हार का सामना करना पड़ेगा, तब उसने भारत पाकिस्तान युद्ध के प्रश्न को संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रस्तुत करने का निश्चय किया। पाकिस्तान बड़े हौसले और पर्याप्त तैयारी के साथ युद्ध में सम्मिलित हुआ था, परंतु युद्ध के प्रत्येक मोर्चे पर उसकी पराजय हुई। भारतीय सेनाओं ने स्थल, जल, वायु सेना की सम्मिलित कार्रवाई कर पाकिस्तान को घुटने टेकने पर विवश कर दिया। भारत ने चारों ओर से पाकिस्तानी सेनाओं को घेर लिया। इन परिस्थितियों में पाकिस्तानी सेना के कमांडर जनरल नियाजी ने ढाका में 16 दिसंबर 1971 को आत्मसमर्पण पत्र पर हस्ताक्षर किए। नियाजी के साथ तिरानवे हजार पाकिस्तानी सैनिकों का यह आत्मसमर्पण भारतीय जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा के समक्ष किया गया। पश्चिमी मोर्चे पर भी पाकिस्तान को युद्ध बंद करने के लिए विवश होना पड़ा। इस प्रकार हम देखते हैं कि 1965 के युद्ध की तरह 1971 के युद्ध में भी पाकिस्तान को हार का सामना करना पड़ा। आइए अब हम इस युद्ध में पाकिस्तान की पराजय के कारणों पर एक नज़र डालते हैं। 1971 का युद्ध भारत और पाकिस्तान के मध्य 14 दिन तक चला। पाकिस्तान के लिए यह युद्ध बड़ा महंगा सिद्ध हुआ। उसे अपने देश के एक विशाल अंग पूर्वी पाकिस्तान से हाथ धोना पड़ा। पूर्वी पाकिस्तान अब बांग्लादेश के रूप में एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में प्रतिष्ठित हो चुका था। इस युद्ध में पाकिस्तान की पराजय के निम्नांकित कारण थे। पहला, पाकिस्तान सैनिक दृष्टि से भारत से कमजोर था। दूसरा, पाकिस्तान का नैतिक पक्ष दुर्बल था। पाकिस्तान ने पूर्वी पाकिस्तान के साथ जो भेदभावपूर्ण नीति अपनाई थी, उसके परिणाम स्वरूप वहां जन आंदोलन आरंभ हुआ। बांग्लादेश की जनता अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ रही थी। तीसरा, पाकिस्तान की सैनिक तानाशाही प्रजातंत्रीकरण की प्रक्रिया की उपेक्षा कर रही थी। यह उपेक्षा उसे भारी पड़ी। चौथा, पूर्वी और पश्चिमी पाकिस्तान के मध्य दूरी के कारण पाकिस्तान पूर्वी पाकिस्तान पर सहजता से नहीं पहुंच सकता था। समुद्र मार्ग की भारतीय नौसेना ने घेराबंदी कर ली थी, अतः उसकी सेना को आपूर्ति बंद हो गई। पांचवा, पाकिस्तान के अत्याचारों से पीड़ित होकर लाखों की संख्या में शरणार्थी भारत आए। इस कारण भारत को पाकिस्तान के मामले में हस्तक्षेप का मौका मिला। 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान की पराजय के कारणों को जानने के पश्चात अब हम 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के परिणामों पर चर्चा करते हैं। ये परिणाम परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। परीक्षा में इन परिणामों को लेकर एक दीर्घ उत्तरी प्रश्न बनता है। इस युद्ध के परिणाम इस प्रकार हैं। पहला, बांग्लादेश का निर्माण हुआ।
दूसरा, पाकिस्तान का क्षेत्रफल, जनसंख्या, शक्ति कम हुई। तीसरा, 1965 के पश्चात 1971 में पुनः पाकिस्तान की हार ने उसका मनोबल तोड़ दिया। चौथा, भारत को यह समझ में आ गया कि अमेरिका उसका हितैषी नहीं है, अतः भारत ने सोवियत संघ के साथ अपनी मित्रता बढ़ाई। पांचवा, इस युद्ध ने पाकिस्तान से सहानुभूति रखने वाले राष्ट्र अमेरिका और चीन के हौसलों और महत्वाकांक्षा की पराजय हुई। छठा, भारत पाकिस्तान युद्ध के समय देश के विभिन्न राजनीतिक दलों ने अपने सारे मतभेद भुला दिए और बांग्लादेश की मुक्ति का प्रश्न एक राष्ट्रीय प्रश्न बन गया था। सातवां, पाकिस्तान की आंतरिक राजनीति पर इसका गहरा प्रभाव पड़ा। जनता ने याह्या खां से त्यागपत्र की मांग की। पराजय से असंतुष्ट होकर पाकिस्तान में प्रदर्शन हुए। याह्या खां को त्यागपत्र देना पड़ा। उनका स्थान जुल्फिकार भुट्टो ने लिया, जिन्हें विरासत में कई समस्याएं मिली। विभक्त जनमत, विभक्त मनः स्थिति और विभक्त नेतृत्व वाला पाकिस्तान नियति के चक्र में बुरी तरह फंस गया। इस प्रकार हम देखते हैं कि इस युद्ध में भारत को विजय प्राप्त हुई। भारत की उपमहाद्वीप में एक शक्तिशाली देश के रूप में छवि स्थापित हुई। आइए अब हम बांग्लादेश के उदय के साथ ही भारत बांग्लादेश संबंधों पर एक नज़र डालते हैं। 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के परिणाम स्वरूप बांग्लादेश का उदय हुआ। जैसा कि आप जानते हैं, जब पूर्वी बंगाल और पाकिस्तानी शासक के मध्य विद्रोह हुआ, तब भारत की सहानुभूति बंगला स्वतंत्रता सेनानियों के प्रति रही। पाकिस्तान के सैनिक तानाशाह ने जब इन विद्रोहियों का क्रूरता के साथ दमन किया, तब भारत ने इसका कड़ा विरोध किया। पाकिस्तान द्वारा किए गए नरसंहार से भयभीत होकर पूर्वी बंगाल के अनेक शरणार्थी भारत आ गए। भारत ने इनके भोजन आवास की व्यवस्था की और साथ ही बांग्लादेश की मुक्ति वाहिनी के जवानों को प्रशिक्षित किया। इससे बंगला शरणार्थियों का आज़ादी प्राप्त करने के लिए उत्साह बढ़ा। 26 मार्च 1971 को शेख मुजीब के नेतृत्व में स्वतंत्र बांग्लादेश की घोषणा गुप्त रेडियो से की गई। इसके साथ ही पश्चिमी पाकिस्तान का दमन चक्र शुरू हुआ। अंततः 17 अप्रैल 1971 को बांग्लादेश में स्वतंत्र प्रभुसत्ता संपन्न गणतंत्र की घोषणा की गई और विश्व की सरकारों से मान्यता प्रदान करने का आग्रह किया गया। मुक्ति संघर्ष के चलते लगभग एक करोड़ बांग्लादेशी शरणार्थी भारत में आ गए थे।
इसका सीधा असर भारत की सुरक्षा तथा एकता अखंडता पर भी पड़ रहा था। बांग्लादेश की समस्या के शांतिपूर्ण समाधान के लिए भारत की तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने कई पश्चिमी देशों की यात्रा की, किंतु उन्हें पूर्णतः सफलता नहीं मिली। अंततः 3 दिसंबर 1971 को भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध आरंभ हो गया। बांग्लादेश के तत्कालीन विदेश मंत्री के अनुरोध पर भारत सरकार ने 6 दिसंबर 1971 को बांग्लादेश को मान्यता प्रदान कर दी। दिसंबर 1971 को ही बांग्लादेश ने हुसैन अली को भारत में अपना प्रथम राजदूत नियुक्त कर दिया। 10 दिसंबर 1971 को भारत के साथ बांग्लादेश की प्रथम संधि हुई। इस संधि में भारत सैनिक और आर्थिक आधार पर स्वतंत्र बांग्लादेश के पुनर्निर्माण के लिए तैयार हुआ। भारत पाकिस्तान के 1971 के युद्ध में पाकिस्तान के पराजित होते ही बांग्लादेश की सरकार ढाका में स्थापित हो गई। भारत और अंतर्राष्ट्रीय जनमत के समक्ष घुटने टेकते हुए पाकिस्तान को 8 जनवरी 1971 को आवामी लीग नेता शेख मुजीबुर रहमान को रिहा करने पर बाध्य होना पड़ा। रिहाई के बाद शेख ने भारत के प्रति अपना आभार जताया। बांग्लादेश को एक स्वतंत्र देश के रूप में स्थापित करने के उद्देश्य से भारत बांग्लादेश की द्वितीय संधि हुई। भारत ने बांग्लादेश की आर्थिक, आंतरिक और बाह्य समस्याओं के समाधान की जिम्मेदारी ली। भारत और भूटान के बाद एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में बांग्लादेश को पूर्वी जर्मनी, नेपाल, बर्मा, पश्चिमी यूरोपीय देशों, मलेशिया, इंडोनेशिया आदि देशों ने भी मान्यता दे दी। जनवरी 1972 में काहिरा में अफ्रो एशियाई देशों का एक एकता सम्मेलन हुआ, जिसमें बांग्लादेश को स्थायी सदस्य बनवाने में एक बार फिर भारत ने अपना बड़प्पन दिखाया। इसके बाद भारत ने समय-समय पर बांग्लादेश को विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग दिया। भारत ने बांग्लादेश के साथ व्यापार और सांस्कृतिक समझौते भी किए। भारत ने 9 अगस्त 1972 को बांग्लादेश को संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य राष्ट्र के रूप में मान्यता दिए जाने का समर्थन किया, किंतु चीन द्वारा वीटो पावर से इस कार्य में भारत को सफलता नहीं मिली।
मैं उम्मीद करती हूँ कि इस संपूर्ण चर्चा के द्वारा आपने भारत पाकिस्तान संबंधों को अच्छी तरह समझ लिया होगा। इस टॉपिक से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो परीक्षा में पूछे जाते हैं हम उन पर बात करते हैं। परीक्षा की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपको तैयार करना है। वे प्रश्न इस प्रकार हैं। पहला, ताशकंद समझौते की शर्तें लिखिए। दूसरा, 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध के परिणाम लिखिए। तीसरा, 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के परिणाम लिखिए। अगला प्रश्न, 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान की पराजय के कारणों को बताइए।